नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल BDP INVESTMENT में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं शुगर सेक्टर के ऊपर, जहां पे दोस्तों भारत सरकार के जो डिसीजन लिया, बहुत ही बड़ा डिसीजन लिया और उसके वजह से पूरे सेक्टर में तेजी आई है दोस्तों। और अब बहुत सारे स्टॉक में ब्रेकआउट आ चुका है दोस्तों। हमने RENUKA SUGAR में देखा कि जहां पे ब्रेकआउट आया 37 के लेवल के ऊपर और आज वो स्टॉक दोस्तों दो वीक के अंदर 54, 55 के आसपास चल रहा है दोस्तों। ऐसे ही दो स्टॉक दोस्तों जो ब्रेकआउट के लिए आए और जो शुगर सेक्टर के इंपॉर्टेंट न्यूज है वो सारा इस वीडियो के अंदर कवर हो जाएगा दोस्तों। शुगर एक्सपोर्ट जो है दोस्तों jumped 65% in 2021 and 22 corresponding to previous year. तो काफी अच्छा ग्रोथ दिख रहा है दोस्तों डिस्पाइट ऑफ द कोविड 19 दोस्तों। अब भारत सरकार ने जो बड़ा दोस्तों डिसीजन लिया था वो ये था कि government in a March and extended the timeline for a disbursement of, for a, of a loan for ethanol projects under a different scheme till September 13, 2022, boosted domestic production, achieve ethanol blending of a 20% by 2025। दोस्तों ये जो डिसीजन दोस्तों बना था इथेनॉल ब्लेंडिंग का, उसकी वजह से ही दोस्तों स्टॉक में पूरे शुगर सेक्टर के अंदर तेजी आ गई है दोस्तों। और यूनियन मिनिस्टर जो नितिन गडकरी, उन्होंने लास्ट मंथ बोला था the conference had highlighted that the strong need to reduce the surplus sugar production and increase the ethanol production to meet the requirement of 20% target blending with the petrol by 2025। दोस्तों ये तो दो चीजें हैं, बट उससे भी बड़ा दोस्तों एक, एक और चीज हो रही है, वो क्या है कि फिलिप्स कैपिटल के जो रिसर्च एनालिस्ट है मिस्टर विक्रम सूर्यवंशी, उन्होंने बोला है कि sugar sector listed important trigger for the industry, ethanol being a saviour for the industry, sugar industry managing a global sugar deficit. जो ब्राजील का प्रॉब्लम हुआ उसकी वजह से हमें फायदा मिला और हमारा एक्सपोर्ट जो है वो अच्छा हुआ और sugar company generate additional income दोस्तों। सोने पे सुहागा वाला स्कीम हो गया by selling a surplus power mainly to the state electricity boards and most states have started lowering power purchase pricing which has reduced income from a cogeneration. तो ये बहुत ही बढ़िया है। और दोस्तों आईसीआरए ने जो उनका रेटिंग एजेंसी आईसीआरए, उन्होंने remain opti-, optimistics about the industry's inventory levels for the current season due to favourable international sugar realisation. तो ये दोस्तों सारे अच्छे न्यूज शुगर सेक्टर के ऊपर आ चुके हैं दोस्तों। हमने देखा कि RENUKA SUGAR में ब्रेकआउट आया दोस्तों, ऐसा ही बड़ा ब्रेकआउट दोस्तों आपको मिल रहा है दो स्टॉक के अंदर दोस्तों, एक स्टॉक नहीं दो स्टॉक के अंदर। एक है EID PARRY।
EID Parry में आप देखेंगे कि दोस्तों चार्ट के ऊपर 12 नवंबर 2021 का चार्ट है, जहां पे दोस्तों हाई बना था 532.90 का वीकली चार्ट के ऊपर। यहाँ पे भी हाई बना था 18 नवंबर 2021 को 529 का हाई था और यहाँ पे 21 जनवरी 2022 में हाई था 532। ये हाई दोस्तों बहुत ही कड़क हाई है दोस्तों, जो अप्रैल 2022 में भी नहीं टूटा 13 अप्रैल, और अभी भी कंसोलेशन चल रहा है। इस बार भी 532 का हाई बना हुआ है दोस्तों। तो 532 और जो लास्ट टाइम बड़ा क्लोजिंग हुआ था पॉजिटिव वो फाइव, फाइव वन सेवन पे हुआ था। इन दोनों के बीच में रेजिस्टेंस है वीकली चार्ट के ऊपर। अगर डेली चार्ट के ऊपर भी देखेंगे तो दोस्तों बिल्कुल यहाँ पे सप्लाई जोन है दोस्तों, यहीं से गिरावट आती है। आज भी जबरदस्त पैनिक के साथ स्टॉक डाउन हो गया दोस्तों। एक बार ये लेवल तोड़ दिया दोस्तों और 520 से 531 के ऊपर डेली चार्ट के ऊपर पॉजिटिव क्लोज आता है तो ये स्टॉक के प्यारे न्यारे हो जाएंगे। और 532 के ऊपर चला गया और हमें वॉल्यूम मिल गया नीचे दोस्तों ब्रेकआउट के टाइम, तो फिर ये स्टॉक जैसे RENUKA SUGAR भागा वैसे ही ये स्टॉक भागने वाला है दोस्तों। तो बिल्कुल EID PARRY में आप अपना ध्यान बना के रखें और अभी भी 20 डे के moving average high and low से दूर नहीं है। दूसरा स्टॉक है हमारा RANA SUGAR दोस्तों। RANA SUGAR के ऊपर वीकली चार्ट के ऊपर पहले डिस्कस करते हैं और यहाँ पे दोस्तों छोटा मोटा ब्रेकआउट नहीं दोस्तों, मल्टी ब्रेकआउट है। 2006 का जो हाई है वो फोर्टी थर्टी नाइन रुपीज़ के आसपास है और उसी हाई को रिप्रेजेंट किया था दोस्तों स्टॉक ने बीच में जुलाई 2021 में, और अब 2022 में दोस्तों लास्ट वीक जो 8 अप्रैल 2022 का था तब दोस्तों टच किया और ये वीक में भी टच करने की कोशिश किया। लास्ट वीक काफ़ी अच्छे वॉल्यूम के साथ टच हुआ था, फिर डाउन हुआ। और डेली चार्ट के ऊपर भी देखेंगे मल्टीपल टाइम दोस्तों, डेली चार्ट के ऊपर में ज़्यादा अंदाजा आएगा कि मल्टीपल टाइम दोस्तों टच करने की कोशिश की थी। आज भी स्टॉक दोस्तों उसी लेवल को टच करके नीचे पिटा हुआ है दोस्तों। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि 39 का लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये स्टॉक के लिए। जैसे इस लेवल को तोड़ेगा ये स्टॉक फिर दोस्तों हमारे लिए बहुत ही बढ़िया मोमेंटम मिल सकता है दोस्तों। और यहाँ पे वॉल्यूम बिल्कुल कंसिडर करना है, अगर वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट आएगा तो फिर ये स्टॉक भागने वाले हैं दोनों के दोनों स्टॉक। और RANA SUGAR काफ़ी अच्छा मोमेंटम दिखाता है दोस्तों। और RENUKA SUGAR में दोस्तों ब्रेकआउट के बाद क्या हुआ था उसका भी हम अपडेट ले लेते हैं। तो दोस्तों ऐसा ही ब्रेकआउट हमें यहाँ पे दोस्तों मिला था, फोर्टी रुपीज़ का डेली रजिस्टेंस था और वीकली रजिस्टेंस यहाँ पे आप देख लीजिए कि जो लेवल हमने डिस्कस किया था वो था ये वाला लेवल 23.6% का रिट्रेसमेंट जो 37.25 का लेवल था। मल्टीपल टाइम दोस्तों 30 जुलाई 2021 में था ये लेवल को टच किया था, यहाँ पे 2022 में था, एक बार पॉजिटिव क्लोज आया बट नहीं आया। फिर दोस्तों जैसे ही कैंडल बना कितना बड़ा वॉल्यूम बना और काफ़ी स्टॉक ऊपर गया था दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पे काफ़ी अच्छी पॉजिटिव खबर भी आ रही है, अदानी भी इच्छा दर्शा रहे अपना स्टॉक में, तो फिर यहाँ पे बहुत ही बढ़िया मोमेंटम आपको RENUKA SUGAR में भी दिखा सकता है ये स्टॉक। तो यहाँ पे दोस्तों अभी कंसोलेशन चल रहा है दोस्तों, पिछले दो दिन में मार्केट में गिरावट है तो यहाँ पे भी थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग दिख रहा है। जो ये लो है दोस्तों उसी के आसपास थोड़ा बन रहा है। बट दोस्तों मैंने आपको बताया है कि अगर कोई भी गिरावट में 48 के या 40 के आसपास के जोन में आ जाता है तो आप इसको बाय करना चाहिए, बाय ऑन डिप स्ट्रेटेजी रखनी चाहिए। और ये टर्न अराउंड स्टोरी है RENUKA SUGAR में, और बाकी Rana Sugar और बाकी दोनों कंपनी काफ़ी अच्छी है दोस्तों, तो तीनों स्टॉक आपके रडार में होने चाहिए। बट EID PARRY और आपको ध्यान रखना है EID PARRY और Rana Sugar में जहाँ पे ब्रेकआउट आएगा वहीं पे अगर आपने RENUKA SUGAR की जो जर्नी है वो मिस की है तो वहाँ पे ब्रेकआउट के टाइम पे आप बाई कर सकते हैं दोस्तों। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और ये वीडियो मैंने एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाया, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लेके आप इसमें ट्रेड या निवेश कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद दोस्तों। Thank you, thank you very much.